rammandir का मार्ग एक बार फिर से प्रशस्त होने वाला है। इसी को लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए मेरे साथ मौजूद है सांसद राकेश सिन्हा जी। सर, सवाल सीधा है, rammandir की बात की जाती है, तमाम अटकलें लगाई जाती है कि जल्द से जल्द मंदिर निर्माण होगा। supremecourt में लगातार डे टू डे हियरिंग चल रही है, लेकिन मुस्लिम पक्षधर फिलहाल नाराज नजर आ रहे हैं। ऐसे में देखा जाए तो संतों की भी आज बड़ी बैठक चल रही है।
देखिए, 1990 के दशक से लगातार मध्यस्थता की कोशिश हुई और सभी और न्यायालय में मामला रहा। लगातार न्यायालय में सभी पक्षों ने अपने प्रमाण प्रस्तुत किए। उसके बावजूद यदि मुस्लिम पक्ष कहता है, मैं उसे मुस्लिम पक्ष की जगह बाबरी मस्जिद पक्ष कहूँगा, क्योंकि तमाम मुसलमान नहीं चाहते हैं कि बाबरी मस्जिद एक्शन कमेटी जो कर रही है वो करती रहे। सबों ने प्रमाण प्रस्तुत किया, अब उनके पास देने के लिए कुछ है नहीं। वो इसे सिर्फ इसे टालना चाहते हैं जिससे उनके ये जो सांप्रदायिकता का, का अभियान है आगे जारी रहे। सर्वोच्च न्यायालय ने जो निर्णय लिया है डे टू डे हियरिंग का, वो बहुत स्वागत योग्य है। मुझे लगता है कि जितनी शीघ्र निर्णय आएगा उतना देश के लिए, देश के लोकतंत्र के लिए, देश की एकता अखंडता के लिए अच्छा होगा।
सर, आपकी पार्टी सबका साथ सबका विकास करने की बात करती है। अभी अगर हम देखें तो धारा 370 खत्म हो चुकी है, तमाम अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर बड़े बड़े देश साथ में नजर आ रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान का रुख फिलहाल अभी भी नकारात्मक दिखाई दे रहा है। चीन की बात करें तो जहां पर पहले सपोर्ट करते हुए नजर आया, वहीं बैकफुट की स्थिति बन गई है। आपको क्या लगता है अब इंटरनेशनल लेवल पर अगर हम देखने की कोशिश करें धारा 370 को कि किस तरीके का नजरिया है?
देखिए, धारा 370 भारत का आंतरिक मामला था और दुनिया के सभी देशों ने स्वीकार किया कि भारत ने अपने संविधान के तहत अपने देश के भीतर एक परिवर्तन किया है जिसमें किसी भी देश का हस्तक्षेप अंतर्राष्ट्रीय कानून, अंतर्राष्ट्रीय मर्यादा और अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता के प्रतिकूल है। जहाँ तक पाकिस्तान की बात है, उसके लिए एक ही कहावत लागू होती है, खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे। इमरान खान अपने को इनस्टेबल होने से बचाने के लिए ये सब कर रहे हैं, जो कुछ दिनों के लिए है, तात्कालिक है। मुझे लगता है पाकिस्तान के लिए अच्छा होगा कि वास्तविकता को स्वीकार करे और स्वीकार करके जो संबंधों में जो कमी की है उसे पुनर्स्थापित करे। भारत हमेशा एल्डर ब्रदर की भूमिका में रहता है, बिग ब्रदर की भूमिका में नहीं रहता है। मुझे लगता है पाकिस्तान जितना स्थिर तभी रहेगा जब वो आतंकवाद से मुक्त हो और भारत से आतंकवादी प्रतिस्पर्धा जो करता है, आतंकवाद के द्वारा जो प्रतिस्पर्धा करता है, भारत पर जो आतंकवादी हमले करवाता है, ये बंद करे।
लेकिन सर, देखा जाए तो जब हम अंतर्राष्ट्रीय स्तर की बात करते हैं तो धारा 370 को लेकर जिस तरीके से अंतर्राष्ट्रीय स्तर के कई देश साथ आए, आज रूस की बात कर ली जाए वो भी सपोर्ट देता नजर आया, किस तरीके से देखते हैं ये सब चीज़ें?
देखिए, नरेंद्र मोदी जी ने भारत की कूटनीति को एक नया आयाम दिया है। वो एक ग्लोबल प्लेयर के रूप में उभरे हैं। आज वैश्विक स्तर पर पहली बार आज़ादी के बाद किसी नेतृत्व को आज विकसित देश के नेताओं के समकक्ष स्थान मिला है और नरेंद्र मोदी जी को की न उपेक्षा की जा सकती है, न नकारा जा सकता है। आज उनकी ही कूटनीति का परिणाम है कि आज दुनिया के बड़े देश भारत के साथ खड़े हैं। यहाँ तक कि इस्लामिक देश भी आज पाकिस्तान का साथ नहीं दे रहे हैं। यह एक भारत की कूटनीति की खूबसूरती है। और दूसरी बात मैं कहूँगा कि पहली बार पाकिस्तान सैंतालीस के बाद से पूरी तरह से दुनिया में अलग थलग पड़ा हुआ है।